हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एग्जाम बी में। सो गाइज यहाँ पे ना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, अब देखो कट ऑफ का यहाँ पर एनालिसिस हो चुका है आप लोगों के लिए, ठीक है। आप लोगों को बता दिया, पेपर बहुत हार्ड था यार, मतलब वो साठ मिनट में अगर वो सिर्फ पूरा पढ़ भी लेगा ना तो भी वो हीरो है मेरे लिए। तो मैंने ये कल बोला भी था और आप लोग को अभी भी बोल देता हूँ भाई, वो सिर्फ साठ मिनट में पढ़ लो पेपर को, करना तो दूर की बात है, ठीक है। इंग्लिश में ऐसा रीजन रीजन डाल दिया, रीजनिंग में मैच द फॉलोइंग डाल दी, मतलब क्या था पेपर, कैसा था पेपर, समझ में नहीं आया, ठीक है। इतना पेपर तो कैसे होगा भाई। ओके, पंद्रह दिसंबर उसकी लास्ट डेट थी और यहाँ पर सत्रह अठारह जनवरी उसका पेपर हो गया, है ना। ओके, तो ये सब चीज़ें भी है भाई ज़िंदगी में, ऐसे भी आ, याद रखो। मतलब पंद्रह नवंबर था शायद उसकी लास्ट डेट और उसका यहाँ पे जनवरी में पेपर हो गया, है ना। जब भी होगा पंद्रह तो वो आप देख लेना। ओके, तो बहुत से लोग बोल रहे थे फरवरी में पेपर हो गया था, भाई फरवरी आया नहीं है, देख लेना, कोई बात नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ओके, तो यहाँ पे tier 1 का आप लोग को बता चुका हूँ मैं। tier 1 के बाद अब बच्चे पूछ रहे हैं सर आंसर की। आंसर की के लिए देखो सीधा है सिंपल भाई, चार से पाँच दिनों में, जिसमें बीच में कोई वर्किंग हॉलीडे ना हो, इसमें आपका क्या हो जाएगा, इसमें आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे फोर टू फाइव डेज में आपका यहाँ पे आंसर की आ जाएगी, जिसे हम बोलते हैं रिस्पॉन्स की। रिस्पॉन्स की का मतलब क्या है भाई, आप जब रिस्पॉन्स की डालोगे ना, रिस्पॉन्स की, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगी, वहां पे आएगा कि आपने कौन सा टिक किया है, ठीक है, उनका आंसर क्या है, वहां पे आपका दोनों आ जाएगा। उस हिसाब से अपने मार्क्स लगाना, नेगेटिव वाले को अपने उससे माइनस कर देना, ऐसे करके अगर आएगा मतलब पचास से साठ तो आप सिक्योर हो भाई, इतने वाले भी सिक्योर है। सीधा बोलता हूँ सिंपल, बहुत हार्ड पेपर था, अब मैं कुछ नहीं बोल सकता, मैंने अपनी लाइफ में खुद इतना हार्ड पेपर नहीं देखा, बहुत पेपर दे दिया हमने भी, खुद IB ACIO निकाला भी दो हज़ार इक्कीस वाला, लेकिन वो पेपर और ये पेपर का लेवल दो हज़ार इक्कीस का पेपर और दो हज़ार चौबीस का पेपर, भाई साहब ये है जमीन, ओके, ये है आसमान, ये लेवल था, आप समझ लो जमीन आसमान का कभी मेल हो ही नहीं सकता, तो इसीलिए भाई साहब अनमैचेबल, समझ में आ गया, अनमैचेबल। तो ये चीज़ आप लोग यहाँ पे ध्यान देना, चार से पाँच दिनों में आपके रिस्पॉन्स की आ जाएगी। सत्रह और अठारह आपका पेपर था ना, ठीक है, सत्रह अठारह आपका पेपर था, तो कितना हो जाएगा आपका यहाँ पे डेट, तो अठारह हो गया, उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस, तो आपको बाईस और तेईस में आपको आंसर की देखने को मिल जाएगी जनवरी में। ओके, ये चीज़ यहाँ पे हो गया। tier 1 का रिजल्ट, भाई बहुत से बच्चे पूछ रहे हैं सर tier 1 का result kab ayega, ठीक है, एक्सपेक्टेड डेट क्या है, ओके, tier 1 की एक्सपेक्टेड डेट क्या है, तो याद रखो हमेशा आईबी के tier 1 में बहुत लेट लगती है, टीयर 2 का आंसर जल्दी आता है, मतलब रिजल्ट जल्दी आता है। अभी देखो यहाँ पे क्या क्या चीज पेंडिंग है आईबी की, उस हिसाब से यहाँ पे बात करेंगे, ये कोई नहीं बताएगा आपको क्योंकि हर कोई एक्सपेक्टेड बताएगा, उसको यहाँ पे बताना है, बस वीडियो बनानी है। मैं आपको बता देता हूँ, IB एमटीएस आईबी एसए की अभी कई जगह पे ज्वाइनिंग नहीं आई है, एसए की 2022 की है ना, जिसका पेपर 23-24 मार्च को हुआ था 2023 को, उसकी अभी तक ज्वाइनिंग नहीं आई है कई कई जगहों पे। दिल्ली में तो स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, वेरिफिकेशन हो चुका है, स्टार्ट हो रहा है, ऐसा कुछ है अभी दिल्ली में भी, तो मतलब बहुत दिल्ली में ज़्यादा वैकेंसी तो अकोमोडेशन है ही नहीं। तो आईबी एमटीएस का अभी अभी वेरिफिकेशन हुआ है, वेरिफिकेशन के बाद अब इनकी मेरिट लगेगी, मेरिट के बाद ये सिलेक्शन होगा। अभी ये नहीं हुआ है, ये आईबी एमटीएस का नहीं हुआ है अभी तक 2022 वाला। ओके, इसका फाइनल रिजल्ट आना बाकी है। दूसरा आईबीजेआईओ का इंटरव्यू खत्म हो चुका है, आई थिंक 9-10 नवंबर दिसंबर समथिंग था। ओके, इसका फाइनल रिजल्ट आना बाकी है। फाइनल रिजल्ट का मतलब है यहाँ पे आपका फाइनल रिजल्ट आएगा या डीवी होगा साथ में, तो ये आना बाकी है। ओके, फिर यहाँ पे ये दो चीजें जो आईबी के पास अभी पेंडिंग है, क्योंकि पेपर पेपर तो टीचर्स करवाता है इसलिए उनको टाइम नहीं लगता। तो ये आईबी एमटीएस का और एसए का भी अभी थोड़ा बहुत कुछ काम बाकी है 2022 का। समझ में आ गया। और एक और चीज सबसे इंपॉर्टेंट, 20 दिसंबर को पेपर हुआ था 2023 में, किसका? आईबी एसए एसए एमटी का, ठीक है, इसका एंड एमटीएस का नए वाले का, ठीक है, इसका अभी तक tier 1 का रिजल्ट नहीं आया है। पहले आपका tier 1 का रिजल्ट आएगा, फिर आपका IB ACIO आएगा। tier 1 का रिजल्ट ये 20 दिसंबर में हुआ था, तो अब मान के चलो आपका ये 15 फरवरी से पहले आपका रिजल्ट आएगा, किसका? आईबी एमटीएस एसए जो एमटी वाला है। ओके, अब यहां पर ये हो गया 15 फरवरी। अब आप मान के चलो आपका 17 से 18 जनवरी को आपका पेपर हुआ था, आप जनवरी तो पूरा गया, फरवरी भी पूरा गया, आप 10 मार्च से पहले इसका रिजल्ट एक्सपेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अभी ये भी है इनके पास, अभी ये है करने के लिए भाई, ये पेपर 20 दिसंबर को हुआ था, 15 फरवरी को तो इसी का, 15 फरवरी से पहले तो इसी का रिजल्ट आएगा, फिर उसके बाद ये काम है इनके पास। काम का होता है, मे भी जल्दी आ सकता है भाई, फरवरी के लास्ट में आ जाए, लेकिन आपको मिल जाएगा। 45 दिन तो लगते लगते हैं भाई, tier 1 के बाद 45 दिन कम से कम लगते ही लगते हैं। ओके, ये तो आप मान के चलो। ओके, टीयर 2 की तैयारी भाई कितने वाले करेंगे वो सब मैं आपको बता दूंगा। टीयर 2 के लिए मैंने आपको बता दिया, जाके वीडियो देख लेना। और टीयर 2 की तैयारी करना है, आईबी की तैयारी करनी है आगे आने वाली भर्ती के लिए, तो Telegram Channel का लिंक नीचे है और यहाँ पे मैं लिख भी दे रहा हूँ, ixamBee GK, ये सर्च मार लेना, आपको इसका लिंक नीचे भी मिल जाएगा Telegram का, और आप वैसे भी सर्च मार लोगे आपको मिल जाएगा। आईबी की सारी की सारी तैयारी करवाता हूं मैं, सारी की सारी, हमारा रिकॉर्ड देख लो आप। IB ACIO का टीयर 2 का भी तैयारी करवा दूंगा आपको यहाँ पे, ठीक है, समझ में आ गया। और आईबी एसए की तैयारी तो करवाते ही हैं भाई, ओके। और acio अगला कब आने वाला है बता नहीं सकता मैं आपको, ठीक है। जो बच्चे जानते हैं कि विक्रम सर सच बोलते हैं हमेशा, तो बस कोड में समझ जाओ, ठीक है, क्योंकि मेरा काम कोड वाला ही है, ठीक है। बस मैं इतना बोलूँगा, IB ACIO की तैयारी में लग जाओ, दूसरे नए वाले की, ठीक है। भरोसा है तो ठीक है, नहीं है तो वो भी ठीक है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। सबको अपनी प्रतिक्रिया देने का हक है, मेरे को अपनी प्रतिक्रिया देने का हक है तो मैंने यहाँ पे बोल दिया, ओके। जिसको मजाक लगता है वो मजाक समझ लेना भाई, ठीक है। किसी को मजाक डेट, जब मैंने एग्जाम डेट बताई तभी मजाक लग रहा था, तो अब मजाक हो गया पेपर में, ठीक है। तो ठीक है, तो ये देख लेना भाई आप लोग, है ना, ठीक है। फिर मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड जय हिंद।